Intellectual characteristics of learners of pre school to higher secondary level. क्या कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो बच्चों में होती हैं जिससे पता चलता है कि वो इंटेलिजेंट हैं और किस किस्म की वो अपनी इन कैरेक्टरिस्टिक्स को एग्जिबिट करते हैं और शो करते हैं कोई भी काम करने के लिए। तो we can say and we can observe and we can surely say that this child is very intelligent and this child is not very intelligent. तो इसमें प्री स्कूल लर्नर्स जैसे हैं, ये recognition of previously seen objects, visual preferences, eye hand coordination. बच्चे जो हैं अपनी पिछली स्टोर की हुई इंफॉर्मेशन जो है उसको देर तक याद रखते हैं और फ़ौरन से आपको बता देंगे कि फ़लाँ वक्त में ये चीज़ ऐसे हुई थी। वैसे भी बच्चों की मेमोरी शार्प होती है क्योंकि उस स्टेज पे उनकी तमाम जो एबिलिटीज़ हैं वो प्रॉपरली जो है वो इम्प्रूव कर रही होती हैं। तो ये जो लॉन्ग टर्म मेमोराइज कॉन्सेप्ट्स को फौरी तौर पे आपके साथ लाना, के सामने ला के और फिर इस लॉजिक के साथ किसी चीज़ को प्रूव करना, आपने तो फ़लाँ वक्त में ये बात कही थी, अभी आप ये कह रहे हैं, आपकी फ़ौरन बात को वो डिनाई करेंगे और फ़ौरन आपको हवाला देंगे पिछला। तो ये सबसे पहले प्री स्कूल लर्नर्स जो हैं इनके अंदर लॉजिकल वो जो एक कंसिस्टेंसी बना रहे होते हैं इवेंट्स की, वो बड़ी शार्प हो जाती है। और जो आपका इंटेलिजेंट बच्चा है वो बहुत देर तक एक चीज़ को नहीं भूलता, फ़ौरन से आपको हवाला देगा कि आपने तो ये कहा था, अभी आप कुछ और कह रहे हैं। तो कॉन्ट्राडिक्टरी जो स्टेटमेंट्स होती हैं उसका डिफरेंस जो है इस स्टेज पे बच्चे जानना शुरू हो जाते हैं। आ, उसके बाद डिस डिस्ट्रैक्ट जब होते हैं और जब शॉर्ट अटेंशन स्पैन है उसकी वजह से उनकी इंफॉर्मेशन स्टोर होने में प्रॉब्लम होती है। डिस्ट्रैक्शन उस वक्त होती है बच्चे की जब वो एक्टिविटी उसके इंटरेस्ट की नहीं होती, इसलिए वो उसको लॉन्ग टर्म याद भी नहीं रखता। तो आपने जो भी चीज़ बच्चे को इस स्टेज पे सिखानी है उसके साथ इंटरेस्ट एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है अटेंशन स्पैन। अटेंशन स्पैन भी तभी आएगा जब बच्चे का इंटरेस्ट होगा उस एक्टिविटी में। ज़बरदस्ती एक खाना आप बच्चे को जब खिलाने की कोशिश करेंगे तो वो वॉमिट कर देगा। इसी तरह से ज़बरदस्ती इन्फॉर्मेशन जब उसके दिमाग में आप फेंकने की कोशिश करेंगे तो वो भी वॉमिट हो जाती है। जब वो फॉरगेट कर देता है तो वो वॉमिट वाला ही हिसाब है उसका। तो यहाँ मतलब ये है कि जब भी आपने कोई इन्फॉर्मेशन बच्चे को प्रोवाइड करनी है तो उसके साथ लिंक कीजिए कोई भी इन्फॉर्मेशन किसी भी लॉजिक के साथ कि ये इन्फॉर्मेशन जो हम आपको दे रहे हैं, अगर आप इस काम को करेंगे तो आपको ये फ़ायदा होगा। इस स्टेज पे बच्चे ज़रा इंसेंटिव के साथ सीखते हैं। अगर आप ये काम नहीं करेंगे तो आपको ये नुकसान होगा। तो इसलिए अगर आप ये चाहें बच्चे को डरा धमका के कि जो मैंने तुम्हें कहा है you need to follow, तो बच्चे स्टेज पे जो है आपके सामने रिस्पेक्ट की वजह से कुछ कह नहीं सकते, लेकिन वो उस चीज़ को अपने माइंड में स्टोर नहीं करते। रिवेंज की वजह से उस चीज़ को भूल जाते हैं क्योंकि आपने उस उस चीज़ को जो है वो फोर्सफुली उनको आ, याद करने के लिए कहा है। So always when you will teach them.
or instruct them or train them uh, with love and care and with the benefits of the activity, then they will retain it uh, for the long time. फिर उसके बाद variability in performance from one assessment to the next. अच्छा, अब इंटेलेक्चुअल कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं बच्चे की वेरी करती हैं। हर बच्चा जो छोटा है, चार साल का बच्चा है या दो साल का बच्चा है, तो मुख्तलिफ पेरेंट्स की आ, से बिलोंग करने के साथ साथ ट्विंस भी जो दो हैं उनकी भी माइंड की जो कैपेसिटी है वो डिफरेंट हो सकती है। एक बच्चे को बहुत सारी चीज़ें फ़ौरन याद आ जाती हैं, एक बच्चा थोड़ा स्लो है याद करने में और आपको रिस्पॉन्ड करने में। तो ये वेरिएबिलिटी जो है ये भी एक्सेप्टेबल है और ये नॉर्मल है। इसलिए प्री स्कूल बच्चे जो हैं उनको वो वाली कहानियाँ सुनानी चाहिए जिसमें मॉरल आप बच्चों से पूछें और मॉरल छोड़ दें, और उसके जो अंदर जो कैरेक्टर्स हैं उनके साथ कैसा सलूक होना चाहिए था, जो सलूक हुआ है वो अच्छा हुआ है या बुरा हुआ है, इस किस्म की स्टोरीज़ से उनसे क्वेश्चन आंसर्स करें और उनसे ड्राइव करें कोई स्टोरी कि अब आपने ये जो स्टोरी सुनी है आप इससे रेलेवेंट स्टोरी मुझे फाइंड करके मुझे आपने कल सुनानी है। तो बच्चे इस तरह की चीज़ को भी बहुत ज़्यादा याद भी रखते हैं और फिर उस कैरेक्टर में स्टोरी के जो आपने उनको मैसेज कन्वे करना था उस मैसेज को सारी ज़िंदगी याद रखते हैं। और हम अपनी मॉरल्स की और एथिक्स की जो ट्रेनिंग है बच्चों की स्टोरी की फॉर्म में अगर आप करेंगे तो बच्चे बहुत देर तक इन्फॉर्मेशन को याद रखते हैं। उसके बाद हायर सेकेंडरी लेवल पे जब बच्चे आते हैं तो वो एब्स्ट्रैक्ट वर्ड्स और ड्राइंग लॉजिकल इन्फ्रेंसेस, अब वो लॉजिकल इन्फ्रेंसेस बनाते हैं कि जब मैं पिछली बार लेट स्कूल गया था तो मेरी टीचर ने मुझे ये कहा था कि तुम फ़ाइन हुआ था, लेकिन कुछ और बच्चे लेट आए हैं तो टीचर ने उनको फ़ाइन नहीं किया। इसका मतलब ये है कि सिर्फ मुझे ही उन्होंने टॉन्ट किया है या मुझे ही वो ज़्यादा इस तरह से कहती हैं। तो मैं दोबारा चेक करता हूँ कि आया जो है मैं अब लेट जाऊँगा तो मुझे वो कुछ कहती हैं या नहीं। बच्चे इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स ज़रूर करते हैं। बेसिकली वो लॉजिकल इन्फ्रेंसेस ढूंढ रहे होते हैं, पीछे वाली इवेंट को अपने नए वाले इवेंट के साथ जोड़ के देखते हैं कि क्या अब भी वही वाले रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो वो ब्लाइंडली चीज़ों को फॉलो नहीं करते, बल्कि ख़ुद टेस्ट करके एक्सपेरिमेंट करके उसके रिज़ल्ट्स जो हैं वो सीखने की कोशिश करते हैं। तो ये जो स्टेज है इस पे आके बच्चे डायरेक्ट इंटरेक्ट भी करते हैं, उससे ऑब्ज़र्व भी करते हैं चीज़ों को, और फिर एक्सपेरिमेंट करके भी लर्न करना जो है वो पसंद करते हैं।